गुड मॉर्निंग एवरीवन, जय सिया राम जी, राधे कृष्णा जी सबको। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। मैं भी ठीक हूँ और स्वागत करती हूँ अपने मायके की इन खूबसूरत सी वादियों में आप सभी का। कैसे हैं आप सब लोग बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में। तो जैसा कि आपको पता है कि मैं आई हुई हूँ अपने मायके में और अभी मैं यहाँ पे दो तीन दिन और हूँ। और अभी नहा कर बाल सुखाने लगी हुई थी, थोड़ा सा मैंने सिर में तेल लगाया। मैंने सोचा कि चलिए व्लॉग की स्टार्टिंग कर लेती हूँ। अभी सब लोग जो है वो धूप में बैठे हुए हैं, तो जो हमारे काम है ना घर में सबका वो निपट चुका है। अभी लंच टाइम के लिए सभी धूप में बैठते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे बहुत देर तक धूप ही नहीं रहता है। यहाँ पे साढ़े बारह बजे, मतलब एक बजे से पहले पहले धूप चली जाती है। तो छोटा सा गांव है, ये देखिए दो तीन घर हैं बस, ज़्यादा नहीं है। ये देखिए मेरे ससुराल में तो बहुत बड़ा गांव है, वहाँ पे तो बहुत सारे घर हैं। इधर आसपास में भी काफ़ी बड़े बड़े गांव हैं, लेकिन यहाँ पे हमारे यहाँ पे अकेला सा गांव है, कोई ज़्यादा घर नहीं है, चार पांच घर है बस अपने ही इधर उधर ना मतलब। तो मेरे घर के साथ ही मेरी मासी का घर भी है। ये देखिए मम्मी और पापा जी दोनों बैठे हुए हैं यहाँ पे, ये भी नहा गए दोनों के दोनों। और अभी खाना खाने की तैयारी जो है वो करने वाले हैं, लेकिन अभी ना भाई जो है वो नहीं आए खेत से, तो जब आएंगे तब हम सब लोग खाना खाएंगे। और एक बहुत ज़रूरी काम है जो मुझे यहाँ पे करना है, जिसके लिए मुझे मम्मी बार बार बोल रहे हैं कि फटाफट से वो काम शुरू कर दे, क्योंकि धूप जाने वाली है। और मेरा ना मन ही नहीं कर रहा था, मैं सोची थी भाई बस मायके में आके कैसे आलस हो जाता कि आराम से बैठे रहेंगे। <laughs> तो चलिए अभी मैं पहले अपने बाल जो है उनको सुलझा लेती हूँ, क्योंकि मैंने किया था हेयर वॉश, उसके बाद करूँगी काम। मम्मी का भी एक काम और मेरा अपना तो है ही है। खैर चलिए करते हैं शुरू। ये हमारी माता श्री, मम्मी और पापा जी। मम्मी हेलो बोलो।
हेलो।
तो मम्मी से आप पहले भी मिल चुके हैं मेरी वीडियोस में, लेकिन मैं ना बहुत कम बनाती हूँ वीडियो। मायके में आके ना बहुत आलस सा हो जाता है कि क्या बनाएं क्या करें। और ये देखिए बहुत घने जंगल, मतलब इधर से धूप लग रहा है, बहुत ही घना जंगल है। ये रहा घर हमारे, ये देखिए पहाड़ियाँ दिख रही है। यहाँ से चायल का काली टिब्बा जो है देखिए ये दिखता है, जो ब्लॉसम का टिब्बा है ना, चायल का काली टिब्बा, वो दिखता है हमारे यहाँ पे। यहाँ से ना पहले पैदल भी जाते थे लोग ना, वहाँ एक दिन में जाकर वापस आ जाते थे उधर से।
तो मायके का मेरा पहला व्लॉग है ये।
तो ये देखिए ये रहा।
वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
तो अभी यहाँ पे धूप में मैं बैठ गई हूँ कंघी करने के लिए। मम्मी जो है ना वो यहीं बैठे हैं, तो मम्मी को भी नहलाया मैंने और उसके बाद इनकी कंघी वगैरह कर ली थी। उसके बाद अपना भी हेयर वॉश करके हम धूप सेकने के लिए बैठी हूँ। तो मेरे मायके में बहुत कम टाइम तक रहता है धूप। और मैं लाई थी एक सूट सिलने के लिए, तो मम्मी बार बार मुझे बोल रहे थे कि जो सूट लेकर आई है ना उसको सिल भी ले, क्योंकि मतलब अगर बिल्कुल ही बेले बैठते हैं ना तो ऐसा लगता है कि क्या करें, दिन भर बोर से हो जाते हैं ना, तो आदत नहीं है ऐसे बैठने की, तो इसलिए कुछ ना कुछ काम करती रहती हूँ। मम्मी का भी था एक ठीक करने के लिए सूट, वो भी ठीक करूँगी। आपको नहीं आती ना, चुप। तो बेटे लगना ही था। बाहर रखी बाहर तो मम्मा के पीछे जाना पड़ता ना बाबू खड़े से।
दिया।
और यहाँ मैं सिलाई मशीन बाहर लेकर आई थी ना, और सार्थक एकदम मेरे पीछे खड़ा था तो उसको भी लगी थोड़ी
मुंडा दी मशीन बजी।
आगे तेरे देखिया
सी सिर में।
या।
नहीं है।
मम्मा आपके पीछे ले चल।
लगा के निकल कहाँ पीछे लगी? बैठ जाओ। हटो सार्थक। तो ये देखिए ये निकाल ली है मैंने मशीन और ये है बरसों पुरानी मशीन पचास साल पुरानी मशीन होनी है, मम्मी? पचास साल पुरानी मशीन है सोए? हाँ। ये लगभग पचास साल पुरानी मशीन है और आज इसमें मैं सिलूँगी और ये मशीन बहुत अच्छे से चलती है अभी भी। मम्मी है इसके टेलर मास्टर। देखो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करती ज़्यादा ये मशीन। ये है सूट जो कि मुझे सिलना है अभी। ये देखो ये सूट है।
हटो, मम्मा ने दूसरी रील लगानी है इसमें। हाँ यहाँ जो रखी थी मैंने, कहाँ गई वो रील?
एक वाली है ये। एक वाली है ये।
मैं जो लाई नहीं रील, ये वाली रील लगाएंगे हम।
कस रहे।
ये तो मेरे
अच्छा।
घर नहीं लगता टाइम मना पूरा ले जाओ।
वो तेल की शीशी ले रहे नानू। ओ तेल की शीशी।
क्या बोल रहे सार्थक? नानू जी कुछ बोल रहे हैं।
उधर नीचे कुर्सी के पास है तेल की शीशी।
ये देख ये तेल
तेल की बोतल पकड़ा दो नानू को,
ले आओ रे शाबाश।
हाँ। अच्छा तो अच्छा तो अच्छा तो ठहर जा
और लिया लिया लिया। और ले आओ लावा।
दे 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 नानू जी को।
ठहर जा ठहर जा ठहर जा ठहर जा।
निखट्टू है, बहुत ही निखट्टू।
ओ।
काम करना है।
हाँ यहाँ पे ना आ, मम्मी बोल रहे थे आ, सार्थक को कि तेल की बोतल जो है ना वो यहाँ नीचे पड़ी हुई थी तो कहीं गिर ना जाए और इसको ऊपर पकड़ा दे, लेकिन ये कहना नहीं मान रहा था। मैं बोलती मम्मी को ना बहुत निखट्टू है ये, काम बहुत कम करता है, इसको बोलते हैं कुछ। तो यहाँ पे सिलाई जो है वो मैं शुरू करती हूँ, धूप धूप में ही होता है काम। भैया अभी आए नहीं थे और बस जितने मैंने सिलना शुरू किया था ना, ये देखिए उतने में भाई जो है वो भी आ गए थे अभी खेत से। तो वैसे खेत में आजकल कोई खेत का काम नहीं है, लेकिन आजकल ना हमारे घासने वगैरह जैसे होती है ना झीटकांडे वगैरह, उनको साफ़ करते हैं। तो जो लंबे लंबे होते हैं उनके झम्बे बनाते हैं, बाकी जो छोटी होती है उसकी समदा बना देते हैं। वो ना सूखती है तो अगले साल जलाने के लिए काम आएगी। और ये जो सूट है ना सिंपल घर में पहनने का सिल रही हूँ मैं, पैंट प्लाजो जो है ना वो बनाऊंगी मैं इसका, लेकिन इसमें पॉकेट नहीं लगाऊंगी, सिंपल सा रखूँगी। तो वही मुझे यहाँ पे सिलना है। मैं काट कर तो घर से ही आई थी इसको, लेकिन सिला नहीं था मैंने, टाइम भी नहीं लगता है घर में।
और यहाँ पे इसलिए मैं इसको सिल लूँगी। मम्मी की पचास साल पुरानी मशीन में, और जब ये ख़रीदी थी ना उस टाइम ये साढ़े तीन सौ रुपये की ख़रीदी थी, जब मम्मी की शादी हुई थी ना उस टाइम। तो सोच सकते हैं आप कि कितनी पुरानी मशीन है और अभी भी वर्किंग कंडीशन में है और बहुत अच्छे से काम करती है। आजकल नई मशीनें जो है ना वो ख़राब होने लगी हैं, लेकिन ये मशीन जो है ना अभी तक बहुत अच्छी चल रही है। पुरानी चीज़ें जो होती है ना वो सच में एक्चुअल में बहुत अच्छी थी, बहुत अच्छी बनाई जाती थी। मतलब थोड़ी बहुत ऐसे तो कुछ भी इसमें चीज़ें ख़राब नहीं होती है, बहुत लंबे टाइम तक चलती है। तो वही बोलते हैं ना कि नए नौ दिन और पुराने सौ दिन, इसको देख के ये कहावत यहाँ पे बिल्कुल सच लगती है, क्योंकि जो नई मशीनें हैं ना वो ख़राब लग गई होने, लेकिन ये मशीन जो है अभी तक चल रही है, बहुत ही अच्छे से चलती है।
फ्रेंड्स अभी है शाम का टाइम, शाम के हो चुके हैं पौने पाँच और आज यहाँ पे किचन जो है वो पूरा मैंने संभाला हुआ है। और आज बना रही हूँ ये मैं यहाँ पे अपने खास स्टाइल में पहाड़ी स्टाइल का कद्दू। और घर में ना बच्चे जो है वो बहुत कम खाते हैं, तो मैंने कहा कि आज अपनी बुई के हाथ का कद्दू खाना, तो देखना कैसे रिएक्शन होता है उनका। और सबसे पहले आपको दिखा देती हूँ कि क्या क्या किया है, है ना। ये देखिए जी, कद्दू को मैंने छील के और काट कर कुकर में लगा दिया था पकने को। इसमें मैंने आधा गिलास पानी डाला है, दो चम्मच नमक डाला है और एक चम्मच हल्दी भी डाली है। ये बहुत अच्छे से उबल चुका है, ये देखिए आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से उबल चुका है ये। अभी हम इसको इस तरह से मैश कर देंगे ना ताकि ये बिल्कुल पतला हो जाए। मेरा मतलब है बिल्कुल इसका जैसे वो भाजी बनती है ना, पाव भाजी वाली भाजी, तो ये कद्दू की भाजी बन जानी चाहिए बिल्कुल अच्छे से। ये देखिए कलर देखिए आप कितना अच्छा है। अभी इसमें कोई तड़का नहीं लगाया, कुछ भी नहीं, तब भी कद्दू का कितना अच्छा कलर आया हुआ है। तो इसको मैं अच्छे से ऐसे करूँगी। और यहाँ पे देखिए ये मैंने कद्दू को छोटे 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 टुकड़ों में काट दिया। ये देखिए इसका बनाने वाली हूँ मैं खास हिमाचली स्टाइल का मीठा कद्दू, बिलासपुरी कद्दू। बिलासपुर में बहुत फेमस है, लेकिन भाई हमारे सोलन में भी बनता है ये, हम लोग तो बहुत बनाते हैं सर्दियों में खासकर ये बहुत बनाया जाता है। ये बनता है गुड़ के साथ, तो इसलिए इसको शुगर पेशेंट भी आसानी से खा सकते हैं। तो इसको हम बनाएंगे, पहले इसको अच्छे से बारीक कर लेते हैं, या इसको पीछे कर देती हूँ, इसको वहाँ कर दिया मैंने। और यहाँ पे लगा दी है मैंने एक कढ़ाई, ये देखिए। तो अभी हो रही है हमारे मीठे कद्दू की तैयारी। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई लगा दी है, इस पे डालूंगी मैं रिफाइंड ऑयल। ये देखिए जितना मैंने रिफाइंड ऑयल इसमें डाल दिया है, बहुत ज़्यादा नहीं।
तो हमारा तेल जो है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। अभी हम इसमें डाल देंगे कद्दू, जो कि हमने बारीक बारीक काट के रखा हुआ था। तो इसको हमें फ्राई करना है इसमें। तो यहाँ पे मीठा कद्दू जो है ना, इसको आप हलवा भी बना सकते हैं, आप इसकी मीठी दाल भी बना सकते हैं। और इसको वैसे तो ना तला जाता है, बिल्कुल ब्राउन करा जाता है, लेकिन टाइम ना हो तो इस तरीके से भी बना सकते हैं। इस तरीके से भी बहुत अच्छा बनता है। ड्राई फ्रूट्स जो हैं आप अपनी मर्ज़ी के डाल सकते हैं। यहाँ मुझे मिल ही नहीं रहा था कुछ भी घर में, मतलब होता है ना कि जैसे हमें नहीं पता अब कहाँ रखी हुई ये चीज़, बाद में जब पापा जी आए ना तो कुछ चीज़ें उनको मिली, फिर वो उन्होंने मुझे दी। मैं मतलब घर में थी तो मैंने सोचा ना कि मैं कुछ बना देती हूँ उतने में जितने आ, खेत से आएंगे ना जैसे भाभी वगैरह सब, तो उतने में मैं बना देती हूँ डिश कोई खाने के लिए। और क्योंकि कुकिंग का आपको पता है कि मुझे कितना शौक़ है, तो मैं मतलब कुछ ना कुछ बनाती रहती हूँ। और यहाँ पे मैंने सारा कद्दू इसमें डाल दिया और उसके बाद ये जो गुड़ है ना ये साबुत ही डालना है। तो मुझे सामने में जो दिख गया ना वो सिर्फ मुझे दो पीसेस दिखे ये गुड़ के, वो मैंने इसमें डाल दिए थे। ये साथ में ही डालना है, मतलब दो से तीन मिनट हो जाते हैं ना इसको, तीन से चार मिनट गुड़ कद्दू को थोड़ा फ्राई करते हुए। उसके बाद हमें साथ ही इसमें गुड़ डाल देना है। और यहाँ पे वैसे चार पीसेस डालने थे, लेकिन मुझे दो ही मिले तो मैंने थोड़ी चीनी डाल दी इसमें। वैसे गुड़ के साथ ही बनाए ना तो बहुत यम्मी लगती है, बहुत टेस्टी। चीनी वाली भी बना सकते हैं, ना हो अगर आपके पास तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन गुड़ के साथ ना बहुत ज़्यादा हेल्दी ये हो जाती है मीठी दाल। मतलब फिर इसको ये है कि आप शुगर वगैरह जिनको होता है ना उनको भी आप ये दे सकते हैं मीठा खाने के लिए। और कद्दू तो आपको पता ही है कि कितना फाइबरस फूड होता है, बहुत ही अच्छा होता है, हेल्दी होता है खाने के लिए, खासकर सर्दियों के लिए। और ये देखिए यहाँ पे इस तरह से ये पकेगा और पक पक करना ये काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ उसमें फ्लेवर के लिए सौंफ, आप चाहें तो इलायची भी डाल सकते हैं। इस पोजीशन पे आप यहाँ पे ना इसमें जितने भी ड्राई फ्रूट्स आप डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं। और इस तरह से ये बहुत ही अच्छे से kaddu ka meetha जो है बन के तैयार हो जाता है। और आज की जो मेरी वीडियो है आप लोगों को कैसी लगी बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में। ये देखिए कुछ इस तरह से ये बनके तैयार हुई थी। लास्ट में इसमें हमने ना नारियल डाला था, गरी का बुरादा कद्दू मतलब कद्दूकस करके डाला था नारियल को, बहुत ही यम्मी यम्मी बनी थी। तो मायके से है मेरे आज के व्लॉग का एंड यहीं कर रही हूँ। मिलूंगी एक और नई वीडियो में। जय सिया राम।